यानिता जलिक के लालकुआ रेल्वे स्टेशन पर CBI की टीम ने चापमार कारवाई की टीम ने वानिट जो अधिक्षवक कारले में रेल्वे कमर्शियल सुपरवाईजर राजवेंदर तोमर को साथ हजार रुपे रश्वत लेते हुई गिरफतार किया जिसके बाद देश वान तक कारले में तैनाद कई अधिकारी और करमचारी और करमचारी उसे पोच्टाश की गई रेल्वे कमर्शियल सुपरवाईजर पर आरोप है कि उसने विवस्ताहि के उतरने वाले पारसल माल को लेकर रश्वत मागे थी शिकायत करता बरेली निवासी राजश पासवान ने कमर्शियल सुपरवाईजर के खिलाफ शिकायत दिश की जिसको लेकर CBI की टीम ने रेलवे कमर्शियल सुपरवाइजर को हिरास्त में लेकर CBI कोट में पेश गया लालकुआ से मुन्ना अंसारी की रिपोर्ट टीम ने आज देर शाम लालकुआ रेलवे स्टेथन पर छापा मार अभियान चलाया है जिसमें साथ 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 से टीम ने देरादून से आकर लालकुआ में इस्टेथन पर छापा मार आए जिसमें एक कमर्शियल जो सुपरवाइजर है रेलवे का उसको इहरास्त में लेकर से लगातार यहां पर पुछता चल रही है और काफी कई गंटे बीच चुके हैं उसके बाब जूद भी यहां पर जो कर्मचारी से पुछता जारी है बताया यह जा रहा है कि किसी के दौरा इसकी शिकायत की गई थी कि माल डुलाई के एवज में रूपे मांगे जा रहे थी जिसके बाद उसके दौरा कल शिकायत की गई थी जिसके बाद यहां पर CBI की टीम आज यहां पहुची और साथ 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 से टीम ने यहां पर आगा चाफे मारी अभियान चलाते हुए रंगे हाथ यह कर्मचारी को गिरफतार करके अपने साथ ले जाने की बिल्कुल तैयारी कर रही है CBI की टीम मैं मुना अनसारी MPN News लालबुआ